Hello students, Doon Indian Defence Academy Dehradun के इस Youtube चैनल पर मैं ममता सिंह आपकी केमिस्ट्री बायोलॉजी टीचर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बच्चों, ये अभ्यास सीरीज़ पे जो एमसीक्यूज क्वेश्चंस हम टॉपिक वाइज लेकर आ रहे हैं उसमें हमारा ये प्रयास है कि आ, पूरे टॉपिक को हम कुछ एमसीक्यूज के माध्यम से आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझा सकें, ठीक है, और आपको पता चल जाए कि किस तरह के क्वेश्चंस फॉर्म हो सकते हैं। तो चलिए आज एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है बायोलॉजी से SKELETAL SYSTEM और उसके कुछ एमसीक्यूज क्वेश्चंस हम देखने वाले हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। Which of the following is a ball and socket joint? तो बच्चों हमारे जो बॉडी है उसमें अलग-अलग जॉइंट्स प्रेजेंट होते हैं। जैसे कुछ एक जॉइंट्स आपको ऑप्शन पे बना के दिए हुए हैं, ankle joint, elbow joint, shoulder joint और थंब जॉइंट। तो उसमें जो फ्री मूवमेंट के लिए होता है वो होता है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। तो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट जो है वो कहाँ पर प्रेजेंट होता है ये आप ध्यान रखें। इसे बॉल एंड सॉकेट क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें एक बोन जो होती है वो बॉल की तरह काम करती है और दूसरी बोन जो होती है वो सॉकेट की तरह काम करती है। और हमारी बॉडी में हमारा जो शोल्डर, अ, जो जॉइंट होता है, यहाँ पर ये वाली जो बोन है, ये, ये बोन जो होती है इसको हम ह्यूमरस कहते हैं। तो ह्यूमरस का जो हेड होता है, हेड ऑफ द ह्यूमरस होता है, वो एक बॉल की तरह काम करता है। और हमारी जो गर्डल होती है यहाँ पर शोल्डर गर्डल, जिसको हम पेक्टोरल गर्डल कहते हैं, ये जो पेक्टोरल गर्डल है इसमें एक फैसेट होता है, ये फैसेट जो होता है वो सॉकेट की तरह काम करता है और यहाँ पर ये दोनों बोन आपस में क्या करती है, मूव करती है। तो एक सॉकेट के अंदर बॉल जो है वो मूव करती है, दूसरी बोन बॉल की तरह मूव करती है। और यहाँ पर हमें जो मूवमेंट होता है वो फ्री मूवमेंट होता है, यानी अच्छा खासा मूवमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। आप पूरा हाथ यहाँ पर क्या कर सकते हैं, घुमा सकते हैं ऑल डायरेक्शंस में। तो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट जो होता है वो फ्री मूवमेंट प्रोवाइड करता है। एक बोन बॉल की तरह काम करती है, एक बोन सॉकेट की तरह काम करती है। तो जो ऑप्शन हमारा बन रहा है वो ऑप्शन है शोल्डर जॉइंट। अच्छा, एक और बॉडी पार्ट होता है हमारा जहाँ पर ये जॉइंट प्रेजेंट होता है, तो ये जॉइंट ऑल्सो प्रेजेंट होता है हमारे हिप में। तो हमारा जो हिप जॉइंट होता है वहाँ पर भी ball and socket joint, a, present होता है। कभी आपने लेट कर अपने पैरों को ऐसे चारों तरफ घुमाया है तो आप देख सकते हैं कि आप उनको घुमा सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ball and socket joint present होता है जो फ्री मूवमेंट देता है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following bone of the skull is movable? तो यहाँ पर बताया गया है कि भाई जो स्कल होता है जनरली उसमें जितनी भी बोन्स होती हैं, कितनी बोन्स होती हैं स्कल में, तो बच्चों स्कल में जो है वो क्रेनियम में 8 बोन प्रेजेंट होती हैं, क्रेनियम में, और 14 बोन प्रेजेंट होती है फेशियल बोन। 14 बोन्स जो होती हैं फेशियल बोन। ये जितनी भी बोन्स हैं तो टोटल ये हो गई आपकी 22 बोन्स जो कि स्कल बनाने में पार्टिसिपेट करती हैं। इन 22 बोन्स में जो आपस में जॉइंट होते हैं वो जॉइंट हैं इमूवेबल। इसका मतलब है कि वो मूव नहीं कर सकते हैं। लेकिन ये जो पूरा स्कल है उस स्कल में एक बोन ऐसी होती है, एक बोन कौन सी, ये बोन होती है, इस बोन को हम बोलते हैं मैक्सिला। ये मैंडिबल, ये जो मैंडिबल बोन होती है, ये मैंडिबल एक ऐसी बोन होती है जो कि मूवेबल होती है। ठीक है, मैंडिबल की जो बोन होती है वही हमारे पूरे स्कल में मूवेबल होती है, हम इसको मूव कर सकते हैं ऐसे करके। ठीक है, सिर्फ ये बोन हमारी मूव कर सकती है, बाकी यहाँ की फेशियल बोन, फोरहेड की बोन, स्कल की बोन, क्रेनियम की बोन, ये सब क्या होती है, ये फिक्स्ड होती है, यानी यहाँ पर मूवमेंट नहीं होता है। चलिए एक और चीज़ आपको यहाँ पर मैं बता दूंगी कि इनके बीच में जो जॉइंट होते हैं, जो इमूवेबल जॉइंट होते हैं, उनमें फर्म सीमेंटिंग होती है, इनको हम सचर कहते हैं। इन फर्म सीमेंटिंग को हम सचर कहते हैं। ठीक है, तो चलिए, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा कि स्कल में कौन सी बोन मूवेबल होती है, तो वो होती है मैंडिबल। और मैंडिबल क्या है बच्चों, ये है लोअर जॉ। यदि आपसे कोई पूछे कि अपर जॉ की बोन को क्या कहते हैं, तो अपर जॉ की बोन को बोलते हैं मैक्सिला। ठीक है, मैक्सिला मूवेबल नहीं होती। और एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट कि हमारी बॉडी में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मसल कहाँ पर प्रेजेंट होती है, ये क्वेश्चन यदि आपको आए कि सबसे स्ट्रॉन्ग मसल कहाँ पर प्रेजेंट होती है, तो हमारी बॉडी में सबसे स्ट्रॉन्ग मसल कहाँ प्रेजेंट होती है, मैंडिबल में प्रेजेंट होती है। चलिए, हम कार्निवोर हैं, ओमनीवोर हैं, तो हमें फ्लैश भी खाना होता है, इस वजह से ये जो बोन है वो क्या है, बहुत स्ट्रॉन्ग है। साथ ही यहाँ पर जो मसल लगी हुई है वो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मसल होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Finger bones are also known as, finger bones को हम क्या कहते हैं? तो बच्चों जो फिंगर हैं उनको हम बोलते हैं फैलेंजेस। और हमारे हर एक हाथ में कितनी फैलेंजेस होती हैं? देखिए दो अंगूठे में और तीन तीन पूरी उंगलियों में, तो टोटल जो फैलेंजेस होती हैं एक हाथ में वो कितनी होती हैं? 14 फैलेंजेस होती हैं। अच्छा, हमारी ये जो पाम बनाने वाली, ये जो हथेली बनाने वाली जो बोन्स होती हैं, उन बोन्स को हम क्या कहते हैं? कार्पल्स कहते हैं। तो टोटल कार्पल्स कितनी होती है? 5 कार्पल होती है, मेटाकार्पल्स होती हैं, ठीक है।
और उनसे नीचे कलाई बनाने वाली जो बोन होती हैं वो कलाई बनाने वाली बोन्स को हम क्या कहते हैं? कार्पल्स कहते हैं। और टोटल कितनी कार्पल्स होती हैं? टोटल एट कार्पल्स होती हैं। फिर से रिपीट कर रही हूँ, हमारी जो रिस्ट बनती है, रिस्ट बनाने वाली बोन क्या होती हैं? आठ बोन होती हैं, इन्हें हम कार्पल कहते हैं। हमारा पाम बनाने वाली जो बोन होती हैं वो टोटल फाइव बोन्स होती हैं, इनको हम मेटाकार्पल्स कहते हैं। और हमारी उंगलियां बनाने वाली टोटल बोन होती हैं फोर्टीन बोन, जिनको हम फैलेंजेस कहते हैं। ठीक है, चलिए तो राइट ऑप्शन क्या बनेगा आपका? Option C. मेटाकार्पल्स क्या है? मेटाकार्पल्स क्या बनाएंगी? मेटाकार्पल्स बनाएगी आपका पाव। ठीक है, गर्डल्स क्या है? गर्डल्स मतलब पेक्टोरल गर्डल और पेल्विक गर्डल, यानी कि शोल्डर बोन, ये है शोल्डर बोन और हिप बोन। ठीक है, तो राइट आंसर क्या बनेगा आपका? सी। नेक्स्ट है name the longest and heaviest bone of the body. तो ये क्वेश्चन बहुत फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है। हैवीएस्ट एंड लॉन्गेस्ट, सबसे लंबी, सबसे बड़ी और सबसे हेवी बोन हमारी बॉडी की कौन सी होती है? ठीक है, तो उसका ऑप्शन है आपका फीमर। ये फीमर बोन होती है जो हमें हमारे कौन से रीजन में प्रेजेंट होती है? थाई वाले रीजन में प्रेजेंट होती है और इसको हम थाई बोन भी कहते हैं। ये सबसे लंबी बोन होती है और सबसे जो स्ट्रॉन्ग बोन होती है वो होती है, हैवीएस्ट बोन होती है। ठीक है, अच्छा, next is name the smallest muscles muscle. तो यहाँ पर आपको पूछा गया है कि स्मॉलेस्ट मसल क्या होती है। तो बच्चों स्मॉलेस्ट बोन क्या होती है? स्मॉलेस्ट बोन, तो स्मॉलेस्ट बोन जो होती है वो होती है आपकी स्टेप्स। और स्टेप्स कहाँ पर प्रेजेंट होती है बच्चों? हमारा जो ईयर है उस ईयर को हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया है। एक होता है एक्सटर्नल ईयर, ये वाला जो पार्ट है that part is external ear, बाहरी कान जिसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल ईयर। जो बीच का पार्ट होता है उसे हम बोलते हैं मिडल ईयर। ठीक है, तो हमारा जो मिडल ईयर है वहाँ पर तीन बोन प्रेजेंट होती हैं। देखिए यहाँ पर मैं डायग्राम में आपको बता देती हूँ, ये ऐसे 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 वन, ये ये दूसरी बोन और थर्ड जो बोन होती है ये वाली, ये जो बोन होती है ये थर्ड बोन होती है। तो यहाँ पर मिडल ईयर में वन, टू और थ्री, तीन बोन प्रेजेंट होती हैं, जिनको हम मेलस, इंकस और स्टेप्स कहते हैं। इसमें से जो स्टेप्स होती है वो स्मॉलेस्ट बोन होती है, smallest bone of our body, ठीक है। और यहाँ पर जो मसल लगी होती है वो हमारी बॉडी की सबसे स्मॉल मसल होती है और उसका नाम भी उसी के अकॉर्डिंग दिया गया है, स्टेपिडस। क्या है? स्टेपिडस मसल। स्टेपिडस आपको याद रहेगा, यहाँ पर आप स्टेप्स से इसको कोरिलेट कर सकते हैं। स्टेप्स कहाँ पर प्रेजेंट होता है? ये एक स्मॉल बोन होती है जो हमारे मिडल ईयर में प्रेजेंट होती है। ये हमारी बॉडी की सबसे छोटी बोन होती है। इस बोन से लगी हुई एक मसल होती है जिसे स्टिपिडियस कहते हैं, जो हमारी बॉडी की सबसे स्मॉल मसल होती है। तो हमारी बॉडी की सबसे लंबी मसल क्या होती है? तो देखिए वो ऑप्शन भी आपको यहाँ बना करके दिया हुआ है। ये है ग्लूटर मैक्सिमस। ग्लूटर मैक्सिमस कहाँ पर प्रेजेंट होती है? ये फीमर से जुड़ी हुई रहती है। और अभी हमने डिस्कस किया कि फीमर जो है हमारी बॉडी की सबसे बड़ी बोन होती है, तो वहाँ पर जो मसल होती है वो हमारी बॉडी की सबसे बड़ी मसल होती है। तो ये दो मसल्स तो आपको लर्न करनी है, एक है ग्लूटस मैक्सिमस और दूसरा स्टेपेडियस। नेक्स्ट है which of the following connect the sternum to the ribs. इनमें से कौन स्टर्नम को रिब से कनेक्ट करता है? तो बच्चों हमारा जो चेस्ट वाला रीजन है उसमें एंडोस्केलेटन का एक पार्ट होता है, इस पार्ट को हम बोलते हैं रिब केज। इस पार्ट को रिब केज कहते हैं। इस रिब केज के तीन बड़े पार्ट होते हैं। एक पार्ट होता है स्टर्नम। स्टर्नम को हम ब्रेस्ट बोन भी कहते हैं क्योंकि ये ब्रेस्ट रीजन में प्रेजेंट होती है। एक सिंगल फ्लैट बोन होती है, ये देखिए, ये मैं मार्क कर रही हूँ आपको, ये एक सिंगल फ्लैट बोन है जो कहाँ पर प्रेजेंट होती है? ये हमारे चेस्ट वाले रीजन में प्रेजेंट होती है, इसको हम ब्रेस्ट बोन भी कहते हैं। और इससे जुड़ी हुई रहती हैं रिब्स, ठीक है, इस स्टर्नम से जुड़ी हुई रहती है रिब्स। टोटल कितनी होती हैं? ट्वेल्व पेयर्स ऑफ रिब्स होती हैं। इसको भी याद कर लीजिए आप, काफी पूछा जाता है। और थर्ड पार्ट इस रिब केज का होता है दैट इज वर्टिब्रल कॉलम, यानी वर्टिब्री। जो ईच वर्टिब्री है वो यहाँ पर जुड़ी हुई रहती है बैक साइड में, ठीक है। तो बैक साइड में क्या जुड़ी होती है? ये वर्टिब्री जुड़ी होती है किसके साथ में? रिब केज के साथ में।
जो लेटरल साइड है वहां पर क्या जुड़ी रहती हैं, वहां पर रिब्स जुड़ी रहती हैं। क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि जो रिब्स हैं उनको स्टर्नम से जोड़ने वाला पार्ट क्या होता है। तो यहाँ पर आपको ब्लू कलर से एक पार्ट दिखाया गया है, ये ब्लू कलर से पार्ट दिखाया गया है, हल्का सा ट्रांसपेरेंट भी दिखाया गया है। ये जो ब्लू कलर वाला पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं हाइलिन कार्टिलेज। ये कौन सा पार्ट है बेटा? Hyaline cartilage. तो काफी पूछा जाता है कंपटीशन में कि हाइलिन कार्टिलेज कहाँ पर प्रेजेंट होती है, तो हाइलिन कार्टिलेज प्रेजेंट होती है रिब्स को स्टर्नम से जोड़ने वाले स्थान पर, ठीक है। तो यहाँ पर ये हाइलिन कार्टिलेज आपको ब्लू कलर से दिखाया गया है, डार्क कलर से जो आपको दिखाया गया है वो हल्का सा येलोइश, वो आपको रिब्स की बोन्स दिखाई गई हैं, ठीक है। चलिए, तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? Hyaline cartilage. नेक्स्ट आते हैं हम क्वेश्चन पर। The hollow space in the middle of bones is filled with air, blood, bone cells और बोन मैरो। तो अनडाउटेबली इसका जो आंसर होगा वो होगा बोन मैरो। तो बच्चों बोन मैरो क्या होता है? हमारी जितनी भी बड़ी बोन होती है, चलिए मैं ये एक इमेजिनरी बोन यहाँ पर बना रही हूँ। ये जो बड़ी जितनी भी बड़ी बोन्स होती हैं उनके अंदर एक खोखला एक भाग होता है, अंदर से बोन जो होती है वो खोखली होती है और इस खोखले हिस्से पे एक फ्लूइड भरा हुआ रहता है, उस फ्लूइड को हम बोन मैरो कहते हैं। इस फ्लूइड को हम क्या कहते हैं? बोन मैरो, ठीक है, अस्थि मज्जा, हिंदी में इसको बोलते हैं अस्थि मज्जा। और बोन मैरो क्यों इंपॉर्टेंट है? ये एक लिविंग टिश्यू होता है बच्चों, और ये लिविंग टिश्यू क्या प्रोड्यूस करता है? ये ब्लड सेल प्रोड्यूस करता है। सारी की सारी ब्लड सेल्स कहाँ से बनती हैं? बोन मैरो से बनती है। जो बड़ी बोन के जो एंड्स होते हैं वहां पर प्रेजेंट होता है red bone marrow, red bone marrow, और रेड बोन मैरो से बनती है क्या? आरबीसी। ये क्वेश्चन भी काफी पूछा जाता है कि आरबीसी कहाँ से बनती हैं? रेड बोन मैरो से। तो सबके जो लास्ट पार्ट है वहां पर क्या होगा? रेड बोन मैरो होगा, और बीच में एक हिस्सा होगा, यहाँ पर क्या होगा? येलो बोन मैरो होगा। तो बोन मैरो दो तरह का हुआ, रेड बोन मैरो और येलो बोन मैरो। और येलो बोन मैरो से क्या बनते हैं? डब्ल्यूबीसीज बनते हैं, ठीक है। तो याद रहेगा आपको बोन मैरो क्या है? बोन के अंदर एक फ्लूइड है जो कि लिविंग टिश्यूज से मिलकर के बना है, इससे ब्लड सेल्स बनती हैं, रेड बोन मैरो से आरबीसीज और येलो बोन मैरो से डब्ल्यूबीसीज, ठीक है। तो राइट आंसर होगा आपका option D, bone marrow.
नेक्स्ट है what is the number of floating ribs in human. तो बच्चों जो रिब्स होती हैं, टोटल नंबर ऑफ जो रिब्स होती हैं वो कितनी होती हैं, 12 पेयर्स होती हैं, अभी मैंने आपको बताया। और ये जो 12 पेयर्स होती हैं, इन रिब्स को हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, तीन प्रकार में डिवाइड किया है। एक होती है ट्रू रिब्स, एक होती है फॉल्स रिब्स और एक होती है फ्लोटिंग रिब्स। टोटल कितनी तरह की रिब्स हो गई? तीन तरह की। टोटल पेयर्स कितने हुए? 12 पेयर्स। और यदि आपसे पूछे कि इन टोटल कितनी रिब्स प्रेजेंट होती हैं, तो 24 रिब्स इन टोटल प्रेजेंट होती हैं। तो क्वेश्चन का फ्रेम भी देखिएगा आप कि आपको क्वेश्चन क्या पूछा गया है। अभी क्या पूछ रहा है वो कि कितनी नंबर ऑफ फ्लोटिंग रिब्स होती हैं। तो बच्चों ट्रू रिब्स क्या होती हैं? 1 to 7 pair of ribs true ribs कहलाती हैं। क्यों कहलाती हैं ट्रू रिब्स? आप देख सकते हो 1 2 3 4 5 6 और 7। ये डायरेक्टली किससे जुड़ी हुई है? स्टर्नम से जुड़ी हुई है। 1 टू 7 पेयर डायरेक्टली किससे जुड़ा हुआ है? स्टर्नम से जुड़ा हुआ है, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं? ट्रू रिब्स। ठीक है, फॉल्स रिब्स क्या होती है? 9 पेयर, 10 पेयर और 11 पेयर, 8, 9, 10, ये क्या होती है? फॉल्स रिब होती हैं। इनको फॉल्स रिब्स क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये डायरेक्टली स्टर्नम से ना जुड़ करके किससे जुड़ती हैं? सेवेंथ पेयर ऑफ वर्टिब्री से जुड़ती हैं, रिब्स से जुड़ती हैं। तो देखिए इसको मैं ऐसे बता देती हूँ, ये है एट्थ पेयर, 7 से जुड़ गया, नाइन्थ पेयर 7 से जुड़ गया, टेंथ पेयर 7 से जुड़ गया। ये जो तीन होती हैं कौन कौन सी? 8, 9 और 10, ये डायरेक्टली स्टर्नम से नहीं जुड़ी, लेकिन किससे जुड़ी हुई है? सेवेंथ रिब से जुड़ी हुई हैं। ठीक है, तो इन्हें हम कहते हैं फॉल्स रिब। कौन कौन से? 8, 9 एंड 10। जो दो बची 11 एंड 12, ठीक है, कौन कौन सी? 11 पेयर और ट्वेल्थ पेयर। ये पीछे से किससे जुड़ी हुई है? ये पीछे से जुड़ी हुई है किससे? वर्टिब्रल कॉलम से, लेकिन आगे ये किसी से जुड़ी हुई नहीं है, आगे किसी से इनका जुड़ाव नहीं है, ना तो ये सेवेंथ वर्टी रिब से जुड़ी हुई है, ना ही ये स्टर्नम से जुड़ी हुई है। ये क्या कर रही है? फ्लोट कर रही है, सिर्फ और सिर्फ ये पीछे वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ी हुई है, आगे इनका कोई भी जुड़ाव नहीं है। तो इन्हें हम क्या कहते हैं? फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं, क्योंकि आगे कोई अटैचमेंट नहीं है, इसलिए बहुत फीबल होती है और आसानी से ये क्या हो सकती है? ब्रेक हो सकती है। ठीक है, तो आ, कितने पेयर ऑफ फ्लोटिंग रिब्स हुए? 11 एंड 12 पेयर, यानी 2 पेयर्स। ठीक है, तो ऑप्शन क्या होगा आपका? Option B, 2 pairs of floating ribs. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
What is the type of joint found in wrist? Wrist में कौन सा जॉइंट प्रेजेंट होता है? तो चलिए यही सारे जॉइंट्स आपको बता देती हूँ। सैडल जॉइंट हमारा प्रेजेंट होता है इस वाले पार्ट में। ये जो हमारा जॉइंट है, ये थंब और फर्स्ट फिंगर, साथ में हमारी ये रिस्ट, यहाँ पर एक ये ट्रायंगल टाइप का जॉइंट है, इस जॉइंट को हम बोलते हैं सैडल जॉइंट। तो ये प्रेजेंट होता है थंब वाले हिस्से में, ठीक है। Gliding joint, gliding joint present होता है हमारे रिस्ट वाले पार्ट में, ठीक है। तो ये कहाँ प्रेजेंट होता है? रिस्ट में और एंकल में। पैर में एंकल जो होता है, टक्कर जो होता है, वहां पर भी जो जॉइंट होता है वो ग्लाइडिंग जॉइंट होता है। पाइवट जॉइंट, पाइवट जॉइंट ये जो हमारे हेड में, ये वाला हेड, ये नेक वाले हिस्से में जो जॉइंट प्रेजेंट होता है वो होता है पाइवट जॉइंट, ठीक है। और हिंज जॉइंट कहाँ प्रेजेंट होता है? हिंज जॉइंट प्रेजेंट होता है हमारी फिंगर्स के बीच में, और ये जो एल्बो है या हमारा नी है, वहाँ पर जो जॉइंट होता है वो होता है हिंज जॉइंट। तो आप बता सकते हैं एल्बो एंड नी, दोनों में जो जॉइंट प्रेजेंट होता है वो होता है हिंज जॉइंट। तो, अ, रिस्ट में आपको पूछा गया है कि रिस्ट में कौन सा जॉइंट प्रेजेंट होता है, तो रिस्ट में प्रेजेंट होता है ग्लाइडिंग जॉइंट। इसको हम अभी डिस्कस कर चुके हैं। देखिए रिस्ट में मैंने आपको बताया था कि ये एंकल का है, ये एंकल और रिस्ट की बात कर रहे हैं हम, तो एंकल का जॉइंट आपको बताया। एंकल की जो बोन्स होती हैं उनको हम टार्सल्स कहते हैं। सेवन बोन्स होती हैं जो टार्सल्स बनाती हैं, और जो रिस्ट की बोन होती हैं उनको हम कार्पल बोलते हैं, ठीक है। और ये जो कार्पल्स होती हैं वो कितनी होती हैं? एट होती हैं। ये बोन्स कुछ इस तरह से होती हैं कि ये एक बोन बनाएगी उसका प्लेन और दूसरी बोन उसके ऊपर क्या करती है? ग्लाइड करती है, ठीक है। तो ग्लाइडिंग जॉइंट यहाँ पर प्रेजेंट होता है। तो एंकल और रिस्ट में कौन सा जॉइंट है? ग्लाइडिंग जॉइंट है। The thinnest bone of human body, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको लॉन्गेस्ट और हेवीएस्ट बोन भी मैंने बताई, फीमर होता है। तो बॉडी की थिनेस्ट बोन क्या होती है? बॉडी की स्मॉलेस्ट बोन मैंने आपको स्टेप्स बताई। थिनेस्ट बोन जो होती है वो होती है फिबुला, और फिबुला जो है हमारे लेग वाले हिस्से में प्रेजेंट होती है। लेग में दो बोन प्रेजेंट होती है, एक होती है फिबुला और दूसरी होती है टीबिया। इन्हें अक्सर कलेक्टिवली टीबिया फिबुला कहते हैं। ये दो बोन होती हैं जो हमारा लेग बनाती हैं। अब इसमें जो फिबुला है वो एक लंबी और थिन बोन होती है, यानी लंबाई के अकॉर्डिंग इसकी चौड़ाई जो होती है वो बहुत कम होती है, ठीक है। तो राइट आंसर होगा हमारा दैट इज फिबुला। इंकस कहाँ पर प्रेजेंट होती है? ये प्रेजेंट होती है मिडल ईयर में।
मेलस भी कहाँ प्रेजेंट होती है? मिडिल ईयर में। स्टेपिस भी कहाँ प्रेजेंट होती है? मिडिल ईयर में। मिडिल ईयर की बोन को ईयर ऑसिकल्स कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? ईयर ऑसिकल्स। ये तीनों बोन मिलकर के ईयर ऑसिकल्स बनाती है। तो SKELETAL SYSTEM से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन मैंने आपके साथ में डिस्कस किए हैं। यदि आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए। Good bye.